अमूमन जब सड़क पर कोई बड़ा हादसा होता है तो अनजान लोग भी घायल हुए लोगों की मदद के लिए रुक जाते हैं। कोई उनकी मदद के लिए हाथ बढ़ाता है और सहारा देकर सड़क के किनारे तक ले जाता है। कोई पुलिस और एंबुलेंस को फोन करता है तो कोई जख्मी हुए लोगों के घर वालों का नंबर तलाश कर उन्हें हादसे की जानकारी देता है। पर जरा सोचिए, क्या कोई बेदर्द इंसान ऐसा भी हो सकता है जो किसी के जन्मदिन का जश्न मनाने जा रहा हो, उसकी गाड़ी से एक्सीडेंट हो, दो लोग बुरी तरह से जख्मी होकर सड़क पर तड़प रहे हों और वो शख्स अपनी गाड़ी छोड़कर बर्थडे पार्टी अटेंड करने चला जाए। जी हां, ऐसा हुआ है और गाड़ी चलाने वाले इस शख्स की इसी लापरवाही और बेदर्दी की वजह से दो घरों के चश्मे चिराग हमेशा के लिए बुझ गए। दरअसल ये हैरत अंगेज मामला है मध्य प्रदेश के इंदौर शहर का, जहां एक तेज रफ्तार बीएमडब्ल्यू कार ने स्कूटी पर सवार दो लड़कियों को जोरदार टक्कर मार दी। इस हादसे में घायल दोनों लड़कियों को आसपास के लोगों ने फौरन अस्पताल पहुंचाया, पर डॉक्टरों की तमाम कोशिशों के बावजूद दोनों की जान नहीं बचाई जा सकी। पुलिस अस्पताल पहुंची और दोनों लाशों को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया और इसके साथ ही पड़ताल में पुलिस को मौका वारदात से सीसीटीवी फुटेज भी मिल गया और थोड़ी मशक्कत के बाद कार चालक आरोपी को भी गिरफ्तार कर लिया गया। हैरानी वाली बात यह है कि जिस शख्स की बीएमडब्ल्यू गाड़ी से एक्सीडेंट हुआ वो उस कार में एक केक लेकर जा रहा था। खास बात यह थी कि ये केक बीएमडब्ल्यू चलाने वाले युवक के बॉस की बर्थडे पार्टी के लिए उनके घर ले जाना था। अब आप सोचिए कि इस शख्स के दिमाग में उसके बॉस की मोहब्बत या फिर खौफ कितना था कि आमने सामने की टक्कर में स्कूटी सवार दो लड़कियों को रौंदने के बाद इस शख्स ने अपनी बीएमडब्ल्यू गाड़ी थोड़ी ही आगे जाकर एक सड़क किनारे खड़े कर दी और उसके बाद ये सीधे कार में रखा केक लेकर अपने बॉस की बर्थडे पार्टी में जा पहुंचा। पीछे मौका वारदात पर बुरी तरह से जख्मी दोनों लड़कियां तड़पती रहीं, लेकिन इसे एक बार भी उनका ख्याल नहीं आया। जानकारी के मुताबिक हादसा महालक्ष्मी नगर इलाके में हुआ और इस हादसे में मरने वाली लड़कियों की पहचान दीक्षा जादौन और लक्ष्मी तोमर के तौर पर हुई है। ये दोनों मेला देखकर अपने घर वापस लौट रही थी। उसी वक्त उल्टी दिशा से आ रही एक तेज रफ्तार बीएमडब्ल्यू कार ने उनकी स्कूटी को आमने सामने की सीधी टक्कर मार दी। टक्कर इतनी जबरदस्त थी कि लड़कियों के बचने की कोई गुंजाइश नहीं रही, मगर कार सवार युवक रुककर जख्मी लड़कियों की मदद करने के बजाय कार को मौके से कुछ दूर लावारिस छोड़कर पार्टी मनाने के लिए चला गया। हालांकि पुलिस ने उसे जल्द ही गिरफ्तार कर लिया। पुलिस जांच में पता चला है कि आरोपी गजेंद्र प्रताप सिंह अपने बॉस का जन्मदिन मनाने के लिए केक लेकर जा रहा था। वह काफी जल्दबाजी में था और गलत दिशा में गाड़ी चला रहा था, जिसकी वजह से ये भयानक हादसा हुआ। पुलिस के मुताबिक आरोपी ने हाल ही में एक सेकंड हैंड बीएमडब्ल्यू कार खरीदी थी और वह यूएस की एक टास्क कंपनी में जॉब करता है। इस मामले में थाना प्रभारी मनोज सैंधव ने घटना की गंभीरता को देखते हुए फौरन पुलिस टीम को घटनास्थल पर भेजकर कार्यवाही शुरू कर दी। आरोपी के खिलाफ गैर इरादतन हत्या धारा 304 की धाराओं के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है। पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर फिलहाल जेल भेज दिया है और इस मामले में आगे की जांच में जुटी है। मगर इस घटना ने पूरे इलाके में शोक और आक्रोश का माहौल बना दिया है। लोग सड़क पर तेज रफ्तार और गलत दिशा में गाड़ी चलाने वालों के खिलाफ सख्त कदम उठाने की मांग कर रहे हैं।